राजस्थान की रामगंज मंडी में धनिया के नए माल की सप्लाई आरंभ हो चुकी है, जबकि आगामी समय में सप्लाई की रफ्तार बढ़ने की संभावना है। फिलहाल 120 से 125 बोरी नए धनिये की आवक हो रही है और लिवाली मांग का समर्थन नहीं मिलने से कीमतों पर दबाव बना हुआ है। इस बार धनिया के बिजाई क्षेत्र में कुल मिलाकर गिरावट आई है, जबकि गुजरात में इसका क्षेत्रफल पिछले सीजन के 2.22 लाख हेक्टेयर से 43 प्रतिशत घटकर चालू सीजन में 1.27 लाख हेक्टेयर पर सिमट गया। धनिया का घरेलू उत्पादन कुछ घटने की संभावना के बावजूद निकट भविष्य में इसके दाम में जोरदार बढ़ोतरी होने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि इसका पिछला स्टॉक मौजूद है और नए माल की आपूर्ति भी बढ़ने की संभावना है। दिसावरी मंडियों में भी धनिया का स्टॉक उपलब्ध है। मध्य प्रदेश में बिजाई सामान्य हुई है और फसल की हालत संतोषजनक बताई जा रही है। इसी तरह राजस्थान में भी इसके रकबे में ज्यादा बदलाव नहीं हुआ है। केवल गुजरात में क्षेत्रफल घटा है। मध्य प्रदेश एवं राजस्थान की मंडियों में धनिये की सीमित आवक हो रही है, क्योंकि उत्पादन नीचे दाम पर अपना स्टॉक बेचने में ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। रामगंज मंडी में 2500 से 3000 बोरी धनिया आ रहा है, जिसमें नया माल भी शामिल है। वहां कुछ दिन पूर्व इसके दाम में 200 से 400 रुपए की नरमी आ गई थी। पिछले दिन इस मंडी में बादामी धनिया का भाव 6000 से 6100 रुपये प्रति क्विंटल तथा ईगल धनिया का दाम 6200 से 6400 रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की थोक किराना मंडी में बादामी धनिया की कीमत 7900 से 8000 रुपये प्रति क्विंटल रही थी। पिछले साल के मुकाबले चालू वित्त वर्ष के शुरुआती सात महीनों में यानी अप्रैल से अक्टूबर 2023 के दौरान धनिया का निर्यात चौबीस हजार सात सौ इक्यानवे टन से उछलकर छिहत्तर हजार आठ सौ अड़तालीस टन पर पहुंच गया, जिससे इसकी निर्यात आय भी तीन सौ इकतालीस दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए से बढ़कर छह सौ तैंतालीस दशमलव एक चार करोड़ रुपए पर पहुंच गई। व्यापार जानकारों के मुताबिक नीचे दाम पर धनिया में निर्यात मांग मजबूत रह सकता है, जिससे कीमतों को सपोर्ट मिलने की उम्मीद है। आगामी समय में इसका घरेलू बाजार भाव एक निश्चित सीमा में स्थिर रह सकता है, जबकि कभी-कभी इसमें थोड़ी तेजी भी आ सकती है। Bureau report, Market Times TV.